So what is what is up guys, welcome to the channel. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फैंटम के बारे में एंड आगे चल के फैंटम के बारे में हम क्या सोचना चाहिए हमें एंड क्या फ्यूचर हम जो है फैंटम के थ्रू एक्सपेक्ट कर सकते हैं। नाउ मैं किस चीज़ के बारे में इस वीडियो में नहीं बात करूंगा। Number one, history of Fantom. वो मैंने ऑलरेडी पाँच महीना पहले फैंटम के ऊपर एक वीडियो बनाया था, उसमें मैंने एक्सप्लेन किया था कि फैंटम क्या है, डैग क्या है, फैंटम के अप्रॉक्सीमेट ट्रांजैक्शंस पर सेकंड वगैरह, एज वेल एज सीबीडीसी से लेके जो यूज़ केस वगैरह है वो सब किस काम का है। पर आज के वीडियो में वो हिस्ट्री हम थोड़ा सा रहने देते हैं। वो मैंने कुछ दिन पहले भी वीडियो बनाया जब ये आंड्रे कॉन्यो वाला पूरा किस्सा हुआ था, उसमें मैंने एक्सप्लेन कर दिया था कि फैंटम है क्या। तो वो आप वीडियो, दोनों वीडियोस आप ज़रूर चेकआउट करें, उसके बाद चाहे तो इस वीडियो पे आ सकते हैं। अगर आपको ऑलरेडी आइडिया है फैंटम क्या है तो let's continue to level two and थोड़े एक मुद्दे की बात करते हैं, ठीक है, ज़्यादा बिना घुमाए फिराए। स्क्रीन शेयर मैं आप लोगों के साथ कर देता हूँ एंड यहाँ पे मैं स्टिल एक क्विक सेकंड जो है ले लेता हूँ और आपको दिखा देता हूँ। फैंटम का current price one dollar eighteen cent चल रहा है। महीने भर का अगर मैं पीछे करूँ तो आप यहाँ पे नोटिस करोगे कि फैंटम यहाँ अप्रॉक्सीमेटली इतनी मुश्किल से ऊपर आया था बेचारा, और उसके बाद आंड्रे कॉर्निया वाला पूरा जो किस्सा हुआ जिसमें बहुत सारी गड़बड़, बहुत सारे झूठ झूठ बोल सकते हो या आप ऐसा बोल सकते हो कि गड़बड़ की गई और या गड़बड़ वाला एक सिचुएशन क्रिएट हो गया जिसकी वजह से काफ़ी कुछ यहाँ पे इश्यूज आए। मैंने वीडियो में भी एक्सप्लेन किया था, आप चाहे तो कॉइन मार्केट कैप में थोड़ा सा आइडिया ले सकते हो कि फैंटम है क्या, अगर मेरा वो वाला वीडियो नहीं देखना चाहते तो। तो वो सब है। पर अब हम उस मुद्दे की बात करते हैं और फ्यूचर की बात करते हैं, ठीक है। फैंटम जो है करंटली अराउंड पाँच हज़ार ट्रांजैक्शन जो है पर सेकंड की रेंज में यहाँ पे ट्रांजैक्शन चला रहा है। डीफाई के इकोसिस्टम में फैंटम बहुत ही बड़ा है। अगर हम इसकी फुली डाइल्यूटेड मार्केट कैप की बात करूं तो 3.7 बिलियन के आसपास आता है, पर इनके साथ जो डीफाई इकोसिस्टम्स हैं फैंटम के ऊपर वो बिलियंस में यहाँ पे जो है ट्रांजैक्शंस कर रहे हैं एंड जो नंबर ऑफ ट्रांजैक्शंस है वो भी काफ़ी अच्छा है। तो वो मैं आपको एक सेकंड में सारा डेटा दिखाऊंगा। तो ये सब में क्या हुआ कि फैंटम में जो आंड्रे कॉर्निया ने बोला और एंटोन इन्होंने बोला कि हम टर्मिनेट कर रहे हैं, तो वो पहली बात, वो जितने 25 डैप्स हैं most of them are not getting terminated. मैंने भी वीडियो में वो शेयर किया क्योंकि वहाँ पे हर उस डैप के पेज पे आ रहा था कि ये ऐप बंद हो जाएगी, पर ऐसा नहीं है, उनकी टीम्स जो हैं उनको कैरी कर रही हैं। तो फैंटम फाउंडेशन की तरफ से एक आर्टिकल है जो मैं शेयर करना चाहता हूं एंड then मैं फ्यूचर पे आता हूं एंड ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप इससे समझोगे यहाँ पे फैंटम के अंदर चल क्या रहा है। तो फाउंडेशन ये सब आप देख सकते हो, दो two hundred million transactions with two million active wallets is the currently current Fantom का इकोसिस्टम। इसने इन्होंने यहाँ पे ये भी बोला है कि ये एक बंदे का काम नहीं हो सकता, ऑफकोर्स ऑटोमेटिकली। यहाँ पे थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ, मैंने नोटिस कर रहा हूँ यहाँ पे शायद जो जो टेक्स्ट है स्क्रीन पे ये थोड़ा छोटा हो आपके लिए।
अभी आई थिंक बेटर होगा। या तो यहाँ बात करते हैं, अब उन्होंने उसके बाद स्पेसिफिक पॉइंटर्स कुछ यहाँ पे दिए हैं, तो वो पॉइंटर्स क्या हैं? पहली बात ये ट्रू है कि ऑन्ड्रे जो है क्रिप्टो और डीफाई से निकल रहा है, पर आप ये आगे का देखोगे तो उसने, ऑन्ड्रे ने ये भी बोला है कि आई हैव नो डाउट्स कि they will continue to succeed and Fantom जो है वो, फैंटम की जो टीम है वो सही रास्ते पे है, पहली बात। दूसरा, ऑन्ड्रे जो है फैंटम में एडवाइजर था। मुझे भी काफ़ी लोगों ने गाली निकाली, तेरे को नहीं पता हिस्ट्री, तू जाके देख वगैरह वगैरह वगैरह, स्टार्टिंग में ऑन्ड्रे ही था सिर्फ। नहीं, Andre was working with the team, he was leading the team, no doubt. वो एडवाइजरी साइड से भी लीड कर रहा था और डेवलपमेंट साइड से भी लीड कर रहा था, पर, पर, पर it was also the team working. एक बंदा अकेला बहुत सारी चीज़ें हैं नहीं कर सकता। क्या ऑन्ड्रे सबसे तेज़ दिमाग वाला है इस इकोसिस्टम में? I will say yes, he is right at the top. पर उसने यहाँ पे हाई लेवल टेक्निकल और ट्रेजरी मैनेजमेंट एडवाइस यहाँ पे दिया, जो और प्लस ऑल्सो यहाँ पे उसने कोलैबोरेशंस वगैरह बहुत अच्छे करवा के दिए। दूसरी बात, ऑन्ड्रे और ऑन्टन ने 25 प्रोजेक्ट्स को टर्मिनेट नहीं किया है, उनकी खुद की इन्वॉल्वमेंट जो है वो वहाँ से निकाल ली है, तो जो एग्जिस्टिंग टीम है वो यहाँ पे उनको कैरी कर लेंगे। फॉर एग्जाम्पल मल्टी चेन और यर्न फाइनेंस जो है वो उनकी टीम्स उनको आगे ले जाएंगी, वो बंद नहीं हो रहे हैं। नंबर 4, ऑन्ड्रे और एंटोन फैंटम में कभी भी कोर डेवलपर नहीं थे। ऑन्ड्रे ने एस्टैब्लिश एग्जिस्टिंग टीम है जो डेवलपर्स की, उनको हायर करना, उनको सेटअप करना, वो सब उसने ट्राई उसने करवाया है, पर it is the team that has built the tech stack जिस पे फैंटम बना है। कुछ डेवलपर्स जो हैं वो फैंटम के साथ बहुत सालों से हैं और आगे के लिए भी यहाँ पे एसोसिएटेड है। नंबर 5, ऑन्ड्रे ने फैंटम की टेक जो है नहीं बनाई है। एक बंदा अकेला ये टेक नहीं बना सकता, बिल्कुल सही है, कोई भी अच्छा बड़ा प्रोजेक्ट एक बंदा नहीं बना सकता। ऑन्ड्रे और एंटोन जो है 25 प्रोडक्ट्स सेम टाइम पे चला रहे हैं, ये गलत है, रॉन्ग है, कोई भी दो लोग ऐसा नहीं कर सकते। ऑफकोर्स यहाँ पे एक प्रोजेक्ट के यहाँ पे काम करने में धज्जियाँ उड़ जाती हैं क्योंकि 24 घंटा क्रिप्टो चलता है, तो बहुत ही मुश्किल चीज़ थी। नंबर 7, फैंटम जो है, फैंटम की फाउंडेशन इन 25 प्रोजेक्ट से कोई लेना देना नहीं रखती। नंबर 8, फैंटम का development is continuing as normal, in fact it is accelerating because new hires are being made. तो नए लोगों को यहाँ पे हायर किया जा रहा है, इसलिए फैंटम का जो डेवलपमेंट है वो उल्टा पड़ रहा है। नंबर 9, रेक्ट का आर्टिकल अगर आप लोगों ने नहीं पढ़ा, उन्होंने बताया कि यहाँ पे लिक्विडिटी निकाली जा रही है। फैंटम के जो यूजर्स, रादर फैंटम के जो ओनर्स हैं, वो यहाँ पे उसको रग पुल करने की कोशिश कर रहे हैं और 2 घंटे के अंदर अंदर वो आर्टिकल हटा लिया गया क्योंकि वो जो लिक्विडिटी इंट्रोड्यूस की गई थी वो ब्रिज के लिए लिक्विडिटी इंट्रोड्यूस की गई थी और वहाँ पे उस ट्रांजैक्शन को ये सब के मॉल में लोगों ने गलत पढ़ा, उनको लगा कि यहाँ से लोग भग रहे हैं और फैंटम बुड़ूम प्राइस गिर गया। तो मैं बहुत बार, तब भी मैंने उस वीडियो में भी बोला था जब ये सारा किस्सा हुआ था कि यार डेवलपमेंट देखो, प्राइस एक्शन ठीक है, आ जाएगा लॉन्ग टर्म में। ये हो गया फैंटम का। अब बात करते हैं डेली ट्रांजैक्शंस की। तो डेली ट्रांजैक्शंस अगर हम देखें यहाँ पे दो मार्च से, दो मार्च को यहाँ पे गिरा है। डेली ट्रांजैक्शंस ऑफ कोर्स कम हुए, बट वही रेंज है जो चलती आ रही थी चार छः जनवरी से, ठीक है। जनवरी के पहले हमने दिसंबर में देखा कि ये जो है दिन का छः लाख अस्सी हज़ार ट्रांजैक्शंस, मैं इसको बड़ा कर देता हूँ चार्ट को, आपको ये क्लियरली दिख रहा होगा। यहाँ ये देखो, यहाँ पे ये है दिसंबर, छः लाख अस्सी हज़ार ट्रांजैक्शंस एक दिन के हैं, ये दिसंबर में थे। उसके बाद जैन के बाद ये जो है वन मिलियन दस लाख ट्रांजैक्शंस क्रॉस किया है और हम यहाँ पे चौदह लाख की रेंज में भी आए हैं। करंटली हम जो है यहाँ पे फैंटम, हम का मतलब है फैंटम का इकोसिस्टम जो है पौने दस lakh, nine lakh eighty eight thousand daily transactions पे चल रहा है। This is daily transactions. Let's talk about unique addresses जो है डेली एड्रेसेस कितना है। डेली एड्रेसेस गाइस अभी भी ये न्यूज़ आने के बाद भी मैं पिछले अगर सात मार्च से देख लूँ, सोलह हज़ार, आठ मार्च पंद्रह हज़ार, नौ मार्च पंद्रह हज़ार, दस मार्च पंद्रह हज़ार, चौदह हज़ार, दस हज़ार, हम इसी रेंज में जो है चल रहे हैं। Current unique addresses on Fantom is 2.4 million unique addresses with daily increase above ten thousand. आप ये अभी देखो, ये जुलाई 2021 से कैसा चलता आ रहा है, बढ़ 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 बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है। यहाँ पे भी हमें यूनिक एड्रेसेस में भी आज भी जो है यहाँ पे स्लो चीज़ें होती नहीं नजर आई हैं। एफ टी एम स्कैन पे अवेलेबल है डेटा, ये आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। Now this is very very important in my opinion. क्यों ये इंपॉर्टेंट है? क्योंकि ये हमें बताता है कि फैंटम का जो इकोसिस्टम का ग्रोथ है वो ग्रोथ अभी भी अच्छे से यहाँ पे हो रहा है, ठीक है। यूनिक एड्रेसेस ऐड हो रहे हैं, अपना डेली ट्रांजैक्शंस कंटिन्यू हो रही हैं, डेवलपमेंट टीम नहीं जा रही है। तो ये सब चीज़ों के हिसाब से डू आई बिलीव कि Fantom is going to do just fine? Yes. Fantom जो है, मैं एक सेकेंड अगर वापस आ जाऊं एक तो बड़े स्क्रीन पे, और फैंटम की अगर मैं बात करूंगा तो फैंटम जो है ना, फैंटम का जो टेक है वो टेक एक्चुअली डैग पे चलता है। हेडेरा हैश ग्राफ अगर आप जानते हो तो डैग आपको पता होगा, वो भी डैग पे है, जिसको डायरेक्टेड असिक्लिक ग्राफ बोलते हैं। उसमें पैरेलल में बहुत सारे कंप्यूटिंग प्रोसेसेस किए जाते हैं नोड्स के थ्रू, एंड उसकी वजह से जो है कंपेरेटिवली जो सिक्योरिटी है वो बेटर रहती है। And because transactions parallelly pass हो रहे हैं node to node to node, इसकी वजह से जो वेरिफिकेशन है बहुत क्विकली हो जाता है। तो फैंटम का जो करंट वेरिफिकेशन टाइम है ट्रांजैक्शन का वो कुछ सेकंड का है, एक दो सेकंड की रेंज का है। एंड ये स्केलेबिलिटी और कोई इकोसिस्टम देता नहीं है। अभी फैंटम के ऊपर जैसे ग्रोथ हो रही है, जैसे लोग चीज़ें बिल्ड कर रहे हैं, एज वेल एज फैंटम का जो इकोसिस्टम है वो ज़्यादा लोग जान पहचान कर पा रहे हैं उस इकोसिस्टम से, चाहे डीफाई के लिए यूज़ हो रहा हो, चाहे पेमेंट्स के लिए यूज़ हो रहा हो, चाहे सीबीडीसी के लिए यूज़ होने लगा हो। यहाँ पे बिकॉज इतना फास्ट चीज़ें हो जाती हैं, ये एक काफ़ी अच्छा स्केलेबल सिस्टम हो सकता है। सिक्योरिटी वाइज भी it is going to be great overall, क्योंकि एक Blockchain की यही बात होती है ना, सिक्योरिटी कैसी है, डिसेंट्रलाइज्ड है या नहीं है, स्केलेबल है या नहीं है। तो ये सारे एंगल जो है टिक मार्क करता है। फैंटम कहाँ लैक करता है? पहली बात, फैंटम जो बना है गाइस वो लाख समथिंग ट्रांजैक्शंस पर सेकंड के दावे से बना है। Of course they have not said कि हम फैंटम के पहले दूसरे वर्जन में ही वहाँ पहुँच जाएंगे, ऐसा कोई पॉसिबल <laughs> ऐसा तो नहीं है, है ना। इलॉन मस्क भी रॉकेट उड़ा रहा है तो रेगुलर उनको रॉकेट उड़ा उड़ा के टेस्ट करने पड़ते हैं, राइट। तो ये वो सिस्टम यहाँ पे है। काफ़ी टाइम लग सकता है, हो सकता है कुछ साल लग जाए फैंटम को उस मौकाम तक पहुंचने के लिए जहां वो जाना चाहते हैं, विच इज़ कुछ लाख ट्रांजैक्शंस पर सेकेंड। क्या तब तक और प्रोजेक्ट्स निकल पाएंगे या नहीं जो उस तरह की स्पीड, इस तरह की डिसेंट्रलाइजेशन और सिक्योरिटी दें? प्रॉबेबली निकल सकते हैं। आई थिंक अगर फैंटम कर पाएगा तो और भी लोग कर पाएंगे, क्योंकि टेक तो फैल ही जाती है कैसे ना कैसे करके, राइट। तो पर अगर हम आज का इकोसिस्टम देखें तो आज के इकोसिस्टम में गाइस कुछ मेन नाम हैं जो आप नोटिस कर रहे हो। यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट नाम था सोलाना, जो आई थिंक बिकॉज उनका टीम, उनका रीच, उनका मार्केटिंग काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो दे हैव द पोटेंशियल. पर Solana is not there yet. Solana को बहुत टाइम है अभी, Solana is not there yet. पर फैंटम अच्छा कर रहा है, एवलांच अच्छा कर रहा है, लूना का जो इकोसिस्टम है, <coughs> एक्सक्यूज मी, टेरा लूना का जो इकोसिस्टम है वो अच्छा कर रहा है। टेरा लूना का इकोसिस्टम में एक काफ़ी बड़ा जो पोटेंशियल है वो उनका यूएसटी भी जो रखता है, जो उनका खुद का स्टेबल कॉइन है, वो भी काफ़ी अच्छा पोटेंशियल यहाँ पे रखता है। एडिशनल जो इकोसिस्टम है जो बड़े बड़े वादे करता है वो है ऑल्सो कार्डानो। कार्डानो का जो हाइड्रा और ये सारी एंगल्स हैं, अब उनको भी काफ़ी टाइम है, कार्डानो के डेवलपमेंट को भी काफ़ी टाइम है। कार्डानो का भी अगर आप देखो तो चीज़ें लॉन्च हो गई हैं, बट उसके ऊपर जो डैप्स हैं वो बनने में, वो टेस्ट होने में, जनता उनमें आने में, जनता बहुत ज़्यादा ट्रांजैक्शंस करने में भी टाइम है। हालांकि कार्डानो के भी अगर अपन वॉलेट्स और ये सारी एंगल देखें तो everything is fine, but mostly Cardano के ऊपर अभी यूटिलिटी बनी नहीं है। एवलांच पे चीज़ें चल रही हैं, स्टार्ट हो गई हैं। सोलाना पे ठीक ठाक चीज़ें स्टार्ट हो गई। आई थिंक NFTs वाला part was important for them, but Fantom is doing great. Terra is also, Terra पे भी आप लोगों में से काफ़ी सारे लोग हैं जो क्रिप्टो जार्गन चैनल फॉलो करते हैं, तो आप लोगों ने टेरा पे स्टेकिंग वगैरह का भी देखा होगा, राइट। तो वो सारा एंगल जो है, ये कुछ तीन चार इकोसिस्टम्स हैं जो यहाँ पे फॉलो कर रहे हैं। अब आप बोलोगे यार आज क्यों वीडियो बना रहे हो? सो फैंटम तो गिर गया है, तो I think this is a very good time to make such a video, क्योंकि अगर आप रिस्क लेने वाले लोगों में से हो तो ऐसे वीडियोस आपके फंडामेंटल रिसर्च में होने ही चाहिए। पर।
बहुत सारे ये जो इकोसिस्टम्स हैं, लास्ट ईयर क्यों नहीं बात की, लास्ट ईयर बात की थी इनकी, बट डिटेल में क्यों बात नहीं की, क्योंकि वहाँ पे रिस्क ज़्यादा था, राइट। उस टाइम पे सिचुएशन ऐसी थी कि डेवलपमेंट है नहीं है, कितनी है, सब बहुत ही इफ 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 सिचुएशन था। पर अभी ये जो इकोसिस्टम्स हैं इनका डेवलपमेंट साइड से और मार्केटिंग साइड से काफ़ी अच्छा एक ग्रास्प बन गया है मार्केट में, एंड मार्केट गिर गई है, राइट। तो दो चीज़ें हुई है, इकोसिस्टम बढ़ गए हैं, मार्केट गिर गई है। तो आई डू थिंक कि आने वाले टाइम में, आने वाले कुछ सालों में पोटेंशियल रखते हैं ये, अगर इनके टीम्स जो हैं ऐसे ही काम करते रही, इनकी लीडरशिप जो है ऐसे ही काम करती रही। क्या आंड्रे कॉन्ये और ये एंटॉन के बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स को कंट्रीब्यूट ना करने की वजह से परफॉर्मेंस पे अफेक्ट पड़ेगा? येस ऑफ कोर्स, आप लोगों ने देखा प्राइस गिर गया, पर आई डू थिंक एक विजन होता है ना, तो अगर इनके डेवलपमेंट टीम को वो विजन दे रहा था आंड्रे कॉन्ये फॉर एग्जाम्पल, तो यहाँ पे थोड़ा सा अब वो विजन नहीं मिल पाएगा, तो आई थिंक थोड़ा मोटिवेशन से रिलेटेड इश्यूज हो सकते हैं। आई थिंक टेक साइड से, दिमाग साइड से तो टीम है ही है यार, अकेला बंदा नहीं करता है इतनी सारी चीज़ें, पॉसिबल ही नहीं है, दिमाग फट जाएगा बंदे का। पर मोटिवेशन साइड से एज वेल एज एक ओवरऑल डायरेक्शन होता है, चीज़ें समझने की एक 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 चीज़ें समझने का तरीका होता है, राइट, जो आंड्रे जैसे लोग यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं थ्रू देयर लीडरशिप ऑल्सो, वो यहाँ पे थोड़ा सा गया है। तो अब हमें कुछ टाइम देखना है कि ये लोग अपने आप को नेविगेट कैसे करते हैं। जो जो रोड मैप का प्लान था, वो रोड मैप का प्लान क्या उसी तरह से फॉलो हो रहा है जैसा पहले लेड आउट था, या उसमें कुछ चेंजेस आए हैं। तो ये कुछ चीज़ें हमें यहाँ पे ध्यान देनी पड़ेंगी आने वाले कुछ टाइम में। इन चीज़ों पे आप ध्यान देंगे तो मोस्टली आपके जो डाउट्स है फंडामेंटल्स को लेके वो क्लियर हो जाएंगे। ये सारा रिसोर्सेज जो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ कुछ स्पेशल है नहीं, ठीक है, ये सब गूगल पे, फैंटम की वेबसाइट पे, कॉइन मार्केट कैप पे अवेलेबल है। और बड़े बड़े लोग हैं कॉइन ब्यूरो जैसे जो बहुत ही ज़्यादा डेप्थ में जाके तीन तीन सौ पेज की रिपोर्ट्स पढ़ के ऐसे प्रोजेक्ट्स के ऊपर वीडियोस बनाते हैं, वो भी आपके यहाँ पे फंडामेंटल रिसर्च में आने चाहिए। तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, आप देख सकते हैं। डू लेट मी नो आपके थॉट्स कि फैंटम आपके हिसाब से कैसा कर सकता है आने वाले कुछ सालों में। आज का जो पासवर्ड है, हम आज का पासवर्ड हम रिंग रख लेते हैं, R I N G, and comment करो नीचे password and do let me know. अगर आप ये वीडियो पूरा पौने पंद्रह मिनट तक देख रहे थे, इतना पेशेंस एज वेल एज इतना आप नॉलेज और एजुकेशन गेन करने में इंटरेस्टेड हैं तो। दूसरी चीज़, वीडियो आए ना आए, आप लोगों ने नोटिस किया होगा वीडियोस बीच में ये हफ्ते में एक दो दिन मैंने थोड़े से स्लो किए हैं, बट दैट इज़ इंटेंशनल, क्योंकि मार्केट में कुछ हो नहीं रहा है तो हमको यहाँ पे बिना बात की हरकतें करने की ज़रूरत नहीं होती है। मार्केट में जितना ज़्यादा हम एक्टिव रहें उतना लॉस का चांस बढ़ता है, शांति से अपन बैठ सकें। पर मार्केट में हो रहे अपडेट्स जो हैं वो टेलीग्राम पे आपको रेगुलरली मिलते हैं, तो टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पिन कमेंट मिल जाएगा, टेलीग्राम ज़रूर ज्वाइन करें। मैं ट्वीट्स वगैरह भी शेयर करता हूँ टेलीग्राम में एंड, uh, उसके अलावा जो अपडेट्स वगैरह है वो भी शेयर करता हूँ। तो Twitter पे ट्वीट किया और टेलीग्राम पे शेयर कर दिया, ये भी करता हूँ रेगुलरली। तो आपको काफ़ी सारा जो पूरा का पूरा इन्फॉर्मेशन है जो मैं जगह जगह पे कर रहा हूँ वो सारी एक जगह पे आपको चाहिए तो टेलीग्राम पे बेस्ट आपको मिल जाएगी दिन में मल्टीपल टाइम्स। तो do check that out as well. This is Shivam signing off. मैं मिलता हूँ आप लोगों को अगले वीडियो में। अगर आपको कुछ सीखने को मिला है वीडियो से लाइक बटन पे मुक्का ज़रूर मारें एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा जाने के पहले। गाइज आप लोगों को मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।